नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं उस टैक्स के बारे में जो आपका फिक्स्ड डिपॉजिट पर अर्न किए गए इंटरेस्ट पर लगता है। इंडिया में डिपॉजिट्स पर अर्न किया जाने वाला इंटरेस्ट पूरी तरह से टैक्सेबल होता है। आपकी नेट टैक्सेबल इनकम निकालने के लिए इसको ऐड कर दिया जाता है आपकी दूसरी सारी इनकम कैटेगरीज में। आपकी दूसरी इनकम कैटेगरीज में इंटरेस्ट इनकम को ऐड करने के बाद आप जिस भी स्लैब में आएंगे उसके अकॉर्डिंग आपको टैक्स देना पड़ेगा। सपोज एक आदमी की इनकम जो है ढाई लाख रुपए है सारी कैटेगरी से एक्सेप्ट इंटरेस्ट इनकम से। अगर उस आदमी को पचास हज़ार रुपये इंटरेस्ट इनकम प्राप्त हो रही है तो उसकी जो नेट इनकम हो गई वो अब तीन लाख रुपए हो गई है। तो अब इनकम टैक्स स्लैब्स के अकॉर्डिंग वो इस स्लैब में लाई करेगा और उसके बाद वो जो भी टैक्स रिजीम को अडॉप्ट करता है उसके अकॉर्डिंग उसको टैक्स पे करना पड़ेगा। यहाँ मैं आपको जानकारी के लिए बता दूं कि जब भी आप आईटीआर फाइल करते हैं उस समय आपकी सारी तरह की इनकम्स को पांच मेजर कैटेगरीज में डिवाइड किया जाता है। पहली है इनकम फ्रॉम सैलरी, दूसरा है इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी, उसके बाद आता है प्रॉफिट्स और गेन्स ऑफ बिजनेसेस, उसके बाद इनकम फ्रॉम कैपिटल गेन्स और लास्ट में आता है हमारा इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेस। हमारी जो इंटरेस्ट इनकम जो है जो हम डिपॉजिट्स से प्राप्त करते हैं वो हमारी इस कैटेगरी में लाई करती है इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेस, यानी कि आईटीआर फाइल करते समय इस कैटेगरी में हम लोग हमारी इंटरेस्ट इनकम को डालते हैं। अब इंटरेस्ट इनकम के केस में होता क्या है कि जैसे ही आपकी इंटरेस्ट इनकम चालीस हज़ार से ज़्यादा होती है तो आपका जो टैक्स है वो आपके सोर्स से यानी कि बैंक से ही डायरेक्टली रेमिट किया जाता है। इसको कहा जाता है टीडीएस यानी कि टैक्स डिडक्टेड एट सोर्स। ये गवर्नमेंट ने एक ऐसा कॉन्सेप्ट बनाया है जिसमें कि गवर्नमेंट डायरेक्टली टैक्स कलेक्ट कर सकती है उस सोर्स से जहां से आपकी इनकम जनरेट हो रही है। तो इस केस में हमारी जो इंटरेस्ट इनकम जनरेट हो रही है वो बैंकों से हो रही है, तो बैंकों से डायरेक्ट टैक्स कलेक्ट करती है गवर्नमेंट। अगर आपकी इंटरेस्ट इनकम चालीस हज़ार या उससे ज़्यादा हो जाती है तो बैंक दस परसेंट टीडीएस काटते हैं। उस टीडीएस को दस परसेंट काट के ये रेमिट कर देते हैं गवर्नमेंट को या फिर रिस्पेक्टिव डिपार्टमेंट को। इस केस में हमारा income tax department. Senior citizen के केस में ये जो लिमिट है ये पचास हज़ार रुपये होती है, यानी कि सीनियर सिटीजन की इंटरेस्ट इनकम पचास हज़ार से ऊपर जैसे ही जाएगी उस समय बैंक उनकी इंटरेस्ट इनकम में से टीडीएस काटना शुरू कर देगा और ये टीडीएस की रेट होगी टेन परसेंट। यहाँ हम एक इंपॉर्टेंट फैक्ट समझते हैं। सपोज आपने एक फिक्स्ड डिपॉजिट बना ली है तीन साल के लिए। अब इस फिक्स्ड डिपॉजिट में आपने डिसाइड किया कि आप हर साल के अंत में इंटरेस्ट प्राप्त करेंगे बैंक से, यानी कि आप इस FD में टोटल तीन बार इंटरेस्ट प्राप्त करेंगे। तो आपका जो टीडीएस कटेगा ये उस समय कटेगा जब आपको इंटरेस्ट मिल रहा हो, यानी कि जब आपका इंटरेस्ट आपके अकाउंट में क्रेडिट हो रहा हो। तो टैक्स जो है वो रिलेटेड है आपकी इंटरेस्ट इनकम से, ना कि आपकी फिक्स्ड डिपॉजिट की या डिपॉजिट की मैच्योरिटी से इसका कोई लेना देना है।
अब इस टेबल को दोबारा देखते हैं। इस टेबल में आप देख पा रहे होंगे, आप चाहे कोई सा भी टैक्स रिजीम अडॉप्ट कर लें, जब तक आपकी इनकम ढाई लाख रुपए या उससे कम है तो उस केस में आपका कोई टैक्स कटना ही नहीं चाहिए। लेकिन बैंक ने यहाँ क्या किया, जैसे ही आपका interest income चालीस हज़ार से ऊपर गया और बैंक ने तो आपका दस प्रतिशत टीडीएस काट लिया। हालांकि यहाँ आपका टैक्स कटना नहीं चाहिए था। इस टैक्स को वापस लेने का तरीका क्या है, इसके लिए आप फाइल करेंगे अपना आईटीआर। अब आईटीआर में आपको किस बात का ध्यान रखना है, यहाँ एक एग्जाम्पल के माध्यम से देखते हैं। ये एक बैंक है, यहाँ पर इस आदमी ने एक फिक्स्ड डिपॉजिट करवाया है। सपोज उस फिक्स्ड डिपॉजिट पर सौ रुपये जो है वो interest income हुई। अब इस बैंक ने क्या किया, दस परसेंट टीडीएस काट लिया, यानी कि इसमें से दस रुपये जो है वो उसने रेमिट कर दिए गवर्नमेंट को, और बाकी का जो बचा हुआ नब्बे रुपये है वो इस इन्होंने आपके अकाउंट में डाल दिया है। जब आप आईटीआर फाइल करेंगे तो उस केस में जब आप अपनी इनकम दिखाएंगे तो वहाँ आप इनकम नाइन्टी रुपीज़ नहीं दिखाएंगे, वहाँ आप एक्चुअल जो interest अर्न हुआ है वही आपकी इनकम दिखाएंगे, यानी कि सौ रुपये इनकम दिखाएंगे। और इस इनकम को ऐड करने के बाद आप जिस भी income tax स्लैब में आते हैं उस स्लैब के अकॉर्डिंग अपना टैक्स भर सकते हैं, या अगर एक्सेस भरा गया है तो उसको रिफंड ले सकते हैं। तो इस केस में ढाई लाख से नीचे अगर हमारी टैक्सेबल इनकम है तो उस केस में हमारा जो ये सारा का सारा दस रुपये वाला पैसा है ये रिफंड हो जाएगा। अब एक आदमी जिसकी इनकम टैक्सेबल है ही नहीं, बैंक ने उसका दस परसेंट टीडीएस काट लिया और income tax department को रेमिट कर दिया। Income tax का रिफंड लेने के लिए उस आदमी को फिर से आईटीआर फाइल करनी पड़ेगी। तो एक ऐसा आदमी जिसकी इनकम टैक्सेबल है ही नहीं और उसके लिए आईटीआर फाइल करना मैंडेटरी नहीं है, तो उसके लिए ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। तो अक्सर ये सवाल सुनने को मिलता है कि क्या इस टेन परसेंट टीडीएस से बचने का कोई उपाय है? तो इसका आंसर है हाँ, बिल्कुल है। इससे बचने के लिए आपको बैंक में एक फॉर्म सबमिट करना पड़ेगा, फॉर्म पंद्रह जी या पंद्रह एच। अब ये पंद्रह जी और पंद्रह एच फॉर्म क्या है? ये बेसिकली एक डिक्लेरेशन होती है कि हमारी जो इनकम है वो टैक्सेबल इनकम से कम है, तो बैंक हमारा टीडीएस नहीं काटे। अब इस फॉर्म पंद्रह जी एच को समझते हैं। अगर आपकी एज साठ साल से कम है तो उस केस में आप भरेंगे फॉर्म पंद्रह जी, और अगर आपकी एज ग्रेटर देन सिक्सटी ईयर्स है तो उस केस में आप भरेंगे फॉर्म पंद्रह H. हम लोग वापस से अपनी टैक्स वाली टेबल पर चलते हैं। आप लोग यहाँ देख पा रहे होंगे हमने यहाँ पर इस इनकम स्लैब्स को तीन एज ग्रुप में डिवाइड कर रखा है, 60 साल से कम, 60 से 80 साल और ग्रेटर देन 80 साल, 80 ईयर्स। तो आप देख पा रहे होंगे एक 60 साल से कम उम्र का व्यक्ति जिसकी इनकम 2.5 लाख से कम है उसको कोई टैक्स नहीं देना। वहीं अगर इस आदमी की एज 60 से 80 साल के बीच है तो इस केस में उसको 3 लाख रुपए इनकम तक कोई टैक्स नहीं देना है। यहीं अगर इसकी एज 80 साल से अधिक है तो उस केस में इसको 5 लाख रुपए तक कोई भी टैक्स नहीं देना। अब यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे इसी एज क्राइटेरिया के अकॉर्डिंग ही हम लोग फॉर्म 15 जी या 15 एच भरते हैं। तो सबसे पहले 60 साल से अगर कम एज है तो 15 जी फॉर्म हम लोग भरेंगे। दूसरे केस में अगर हमारी एज 60 से 80 साल के बीच में है और इनकम अगर हमारी 3 लाख तक है तो 3 लाख तक इनकम के लिए हम लोग फॉर्म 15 एच भर सकते हैं। और वहीं अगर हमारी एज 80 साल या उससे ज़्यादा है तो हम यही 15 एच फॉर्म जो है वो भर सकते हैं अगर हमारी ओवरऑल इनकम 5 लाख या उससे कम हो। तो डेफिनेटली तो यहाँ आपने फॉर्म 15 जी और 15 एच को समझ लिया है। जी 60 साल से कम के लिए, एच 60 साल से ज़्यादा एज होने के लिए। तो यहाँ पर अगर आपने ये फॉर्म 15 जी और फॉर्म 15 एच सबमिट कर दिया है तो उस केस में बैंक आपका टीडीएस जो है वो नहीं काटेगा। आपको किसी भी तरह की समस्या से बचने के लिए कोशिश करना है कि ये फॉर्म 15 जी और 15 एच आप अपने बैंक में जहाँ पर आपने अपना डिपॉजिट रख रखा है वहाँ पर पहले क्वार्टर में यानी कि हर फाइनेंशियल ईयर शुरू होने के वक्त समय पर जमा करवा दें। आप लोग जब भी बैंक में Fixed Deposit करवाने जाएं, एक चीज़ का ध्यान हमेशा रखना है कि आपको अपने अकाउंट में पैन नंबर ज़रूर डलवाना है। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो उस केस में बैंक आपका टीडीएस काटेगा। यहाँ पर बैंक आपका 10% के अकॉर्डिंग टीडीएस नहीं काटेगा, यहाँ पर बैंक टीडीएस काटेगा 20% के हिसाब से। तो आप सोच सकते हैं कि अगर पैन कार्ड आपके Fixed Deposit में एडेड नहीं है तो आप जो भी इंटरेस्ट अर्न करेंगे उसका 20% डायरेक्टली डिडक्ट कर लिया जाएगा एज ए टीडीएस। सो इस वीडियो में हम लोगों ने Fixed Deposit पर टैक्स से जुड़े हुए सारे प्रोविजंस डिस्कस किए हैं। जल्दी मिलते हैं एक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा so please Like, Share and subscribe the video. Thank you.